कि अच्छे मई 1857 मेरक्ष चावनी में 90 हिंदुस्तानी सवारों की एक कंपनी को प्रयोग के तौर पर नए किसम के कारदूस दिये गए ये वो ही कारदूस थे जिनके बारे में कहा गया था कि इन में गाय और सूर की चर्बी लगी है इन कारदूसों को दाथ से काट कर चलाना था 90 में से 85 सिपाहियों ने उन कारदूसों को इस्तिमाल करने से मना कर दिया इन 85 सिपाहियों का कोट मार्शल हुआ आग्या ना मानने के जुर्म में उन्हें 8 से 10 साल कैद की सजा सुनाई गई 9 मई की सुबा उन 85 बंदी सिपाहियों को परेज मैदान में लाकर खड़ा किया गया उनके सामने गोरी फौज और उसके साथ तोप खाना भी खड़ा किया गया इस द्रिश्य को दिखाने के लिए छावने के बाकी सिपाहियों को भी बुलाया गया ताकि वो भी सबक ले बंदी बनाये के सभी 85 सिपाहियों की वर्दियां उतरवा ली गई बेडियां डाल दी गई इस तरह अपमानित करके उन्हें जेल खाने ले जाया गया अपने साथियों के साथ हुए इस जुल्म को देखकर वहां खड़े भारतिय सिपाही भीतर ही भीतर दुख और घुस्से से परिशान हो उठे उसी दिन शाम को जब मेरत च्छावनी के बाकी सिपाही बाजार में घुमने गए तो सभी ने उन्हें नफरत के निगाह से देखा लो ये आ गए बड़े सूर्मा अंग्रेजों के गुलाम सिपाहीों के लिए ये अपमान बरदाश्त करना मुश्किल हो गया बैरकों में उसी रात गुप्त सभाई हुई ना कोई सो सका ना किसी को चैन आया 9 मई की ही रात को सिपाईयों ने दिल्ली के नेताओं को खबर भेश दी कि हम विद्रोह कर रहे हैं और कल या परसों तक दिल्ली पहुँच रहे हैं अब हमारे लिए 31 मई तक रुखना मुश्किल है 10 मई 1857 उस दिन रवीवार था मेरट शहर के अंदर नगर निवासी और हजारों हत्यार बंद क्रामवासी इखटा हो रहे थे उधर च्छावनी में वो सुभा आई जिसका क्रांतिकारी सिपाही सारी रात बेताबी से इंतजार करते रहे थे उनका दल सबसे पहले जेल खाने की और बढ़ा उन्होंने जेल की दीवार तोड़ दी और जेल में खुस गए उन्होंने बंदी बनाए सिपाहियों की बेड़ियां काट से और उन्हें मुक्त किया जेल के जेलर भी क्रांतिकारीों से मिल गए थे उन्होंने ना तो कोई विरोत किया और ना अंग्रेज अबसरों को खबर ही दी इसके बाद सारे क्रांतिकारी सिपाही अंग्रेजों का खात्मा करने के लिए तोड़ पड़े हिंदू, मुसल्मान, पैदल, सवार और तोब खाने की सिपाही सभी वित्रोही हो उठे सब तरफ एक ही नारा कूँच उचा उस दिन मेरच में बहुत से अंग्रेज मारे गए बंगलों, दफ्तरों और होटलों में आग लगा दी गई शहर और च्छावनी दोनों जगा भयंकर वित्रोहो छड़ चुका था तारों को काट दिया गया था और रेलवे लाइन पर क्रांतिकारी सिपाहीयों का पहरा लगा था ग्यारा मई 1857 के सुबह आठ बजे क्रांतिकारियों का दल दिल्ली पहुचा वे दस तारीख के रात को ही मेरट से चल दिये थे दिल्ली के क्रांतिकारी नेताओं को तो उनके आने की खबर थी लेकिन अंग्रेज अफसरों को कुछ भी पता नहीं था जैसे ही अंग्रेज पहुची अफसर करनल रिपले को खबर मिली वो 54 नंबर देशी बल्टन को लेकर मुकाबले के लिए आगे बढ़ा अपने भारतिय सिपाहियों को मुकाबले में देखकर मेरच के क्रांतिकारियों ने हर हर महादेव अल्ला हो अक्पर अंग्रेजी राज का नाशों बहादुशा जफर की जै ऐसे नारे लगाए अपने सामने खड़े आजादी के दिवाने सिपाहियों को देखकर 54 नंबर पल्टन के दिल में भी राश्ट्रियता जाग उठी वे मेरच के सिपाहियों से लड़ने की बजाए गले मिलने लगे करनल विपले ये देखकर घबरा गया. वो भागना चाहता था पर क्रान्तीकारी सिपाहियों ने उसे मार दिया अब दिल्ली और मेरच के क्रान्तिकारी सिपाहियों ने कश्मीरी दर्वाजे से दिल्ली में प्रवेश किया उधर बहादुर्शाज जफर और बेगम जीनत महल ने सोचा कि अब 31 मई तक इंतजार करना ठीक ना होगा अगर अंग्रेजों को मौका मिल गया तो वो क्रांती को दबा देंगे शाम तक मेरच की पैदल सेना और तोब खाना भी दिल्ली पहुँच गया लाल कले में पहुचकर करन ठीकारी सेना ने बहादुर्शाज जफर के नाम 21 तोपों की सलामी थी बहादुर्शा के पास पहुचकर करन ठीकारी सिपाहियों ने उन्हें सलाम किया और मेरच का हाल सुनाया मेरा खजाना खत्म हो चुका है मैं आप लोगों को तनुखाही कहां से दूँगा हम लोग हिंदुस्तान भर के अंग्रेजी खजाने लाला कर आपके कदमों में डाल देंगे अगर आप लोगों में कुर्बानी का इतना होसला है तो मैं आपका साथ दूँगा वैसे आप जानते हैं कि मैं बूढ़ा और कम्जोर हूँ इसलिए आपको अपना रहनुमा तो चुनना ही होगा बहादौर शाह जफ 것이 चार घजफि चार बहादौर शाह जफर की चार लाव था इसके बाद फ्रानतिकारियोंने अंग्रेजों के तमाम खाजाने बैंक इमारति आदी अप्टेश में ले ही जहां जो इंग्रेज मिला उसे कतल कर दिया गया 11 माई से 16 माई तक दिल्ली में अंग्रेजों का कतले आम हुआ दर्यागंश के तमाम अंग्रेजी बंगले चला दिये गए अब बारी थी दिल्ली के शस्त्र भंडार की जिसमें करीब 9 लाख कार्टूस, 10 हजार बंदू के और बहुत सा गोला बारूप था यहाँ पर 9 अंग्रेज सिपाहियों का पहरा था वे किसी भी हालत में ये शस्त्र भंडार ख्रांतिकारी सेना को सौपने को तैयार नहीं थे आखिर ख्रांतिकारी सेना ने उन पर आक्रमन कर दिया वे 9 अंग्रेज सिपाही जाधर देर टिकना सके उन में से एक अंग्रेश सिपाही ने शस्त्र भंदार में आग लगा दे इससे इतना भयानक विस्पोट हुआ कि वे नौ अंग्रेश सैनिक, 25 हिंदुस्तानी और करीब 300 दिल्ली वासी मारे गए 16 मई 1857 को दिल्ली शहर कमपनी के हाथों से पूरी तरह आजाद हो गया और समराच बहादुशा जफर का शासन स्थापित हो गया बहादुशा जफर ने सबसे पहले बरेली के बहादुर बख्त खां को सेना की कमान सौपी और उसे प्रधान सेना पती बनाया इस मौके पर बहादुशा ने बख्त खां से कहा बहादुर मुझे तुझ पर बड़ा भरोसा है मुझे तुम खुदा हवाले करो और यहां मैदान जंग में कुछ करके दिखाओ इसके बाद बहादुर शाह जफर ने देशवासियों के नाम एक पैगाम प्रसारित किया मेरी ये दिली ख्वाहिश है कि जिस कीमत पर और जिस जर्ये से भी हो सके फिरंगियों को हिंदुस्तान से बाहर निकाल दिया जाए लेकिन इस मकसद को पूरा करने के लिए जिस इंकलाब जंग की शुरुआत की गई है वो तब तक फतहयाब नहीं हो सकती जब तक कि कोई ऐसा शखस जो इस तहरीक के तमाम बार को अपने कंधों पर उठा सके और तमाम का नुमाइंदा कहला सके मैदान में आकर इस इंकलाबी जंग की गयादत अपने हाथ में न ले ले बहादुशा ने ये भी ऐलान किया अंग्रेजों को मुलक से निकाल दिये जाने के बाद अपने जाती फाइदे के लिए हिंदुस्तान पर हकुमत करने की बाखुदा मेरी जरा भी खौाहिश नहीं है याद रखें खुदाने इंसान को जितनी भी नेमतें अता की हैं उसमें सबसे बड़ी बरक्त आदादी है इसलिए हमें हर कीमत पर अपनी आदादी की हिफाज़त करनी है मैं खुदा को हाजर नाजर जान कर आप से ये भी वाइदा करता हूँ कि मुलक से अंग्रेजों के निकाल दिये जाने के बाद मैं अपने तमाम शाही अख्तियारात और उनके उस शख्स को सौप दूँगा जिसे आप लोग चुनेंगे क्रांती की चिंगारी सारे देश में फैल चुकी थी दिल्ली के सेनापती ने तमाम देश के बहादुर फोजों को संगठित करने के लिए खत भीजे उन खतों में लिखा गया था भाईयो दिल्ली में अंग्रेजों के साथ जंग हो रही है खुदा की दुआ से हमने अंग्रेजों को जो पहली शिकस्त दी है उससे वो इतना घबरा गए है जितना किसी दूसरे मौके पर इन शिकस्तों से भी न घबरा दे बेशुमार हिन्दुसतानी बहादुर दिल्ली में आ आ कर जमा हो रहे हैं ऐसे मौके पर अगर आप खाना वहां खा रहे हैं तो हाथ यहां आ कर दोईए शाहों का बाच्छाः जहाँ बना हमारा दिल्ली का शहिंशा आपका इस्तक्माल करेगा और आपकी खिद्मत का सिला देगा हमारे कान इस तरह आपकी तरफ लगे हुए हैं जिस तरह रोजेदारों के कान अजान देने वालों की तरफ लगे रहते हैं हम आपकी तोपों की आवाज सुनने के लिए बेचैन है हमारी आँखें आपके दीदार की प्यासी उसी तरह सड़क पर लगी हुई है जिस तरह कासित की आँखें लगी रहती है आईए आपका फर्ज है फॉरन आईए हमारा घर आपका घर है झाल आपका पर लगी हुई है